Hello students, welcome to my channel. तो आज हम ग्रेड सेवन का इंग्लिश पढ़ेंगे जो रीना शुक्ला द्वारा लिखी गई है। अगर आप इस बुक को फॉलो करते हैं तो काइंडली सिलेबस के थ्रू जाइए और आपकी ज़रूरत के मुताबिक हमारा वीडियो देखिए। तो आज हम पढ़ेंगे The Last Dog के बारे में। तो हम सभी लोग वर्चुअल मूवीज़ देखते हैं और हम लोग सभी साइंस फिक्शन को देखकर बहुत एंजॉय करते हैं। तो हम लोग इस चैप्टर में वर्चुअल रियलिटी के बारे में ही पढ़ेंगे। इस चैप्टर में हम लोग ब्रुक नामक एक लड़का के बारे में पढ़ेंगे जो रियलिटी से परे है। आपका यहाँ पे मेंशन किया है रीडिंग, तो ये रीडिंग में ये लिखा गया है, इस पार्ट में ये दिया गया है कि ये जो ब्रुक नामक लड़का है उन्होंने गेट को स्लाइटली ओपन किया और वो थोड़ा सा रेडी था, क्वाइट रेडी। वो अपने आप को बाहर का जो प्रोटेक्शन है उससे अपने आप को वहाँ पर मिला, यानी बाहर मिला, जो कि वो पहले एक दुम में ही वो छुपा हुआ रहता था, तो वो खुद को उसका बाहर पाया। उन्होंने ब्लिंक किया, उन्होंने देखा कि सूरज जो है वो बहुत ही ज़्यादा ब्राइट है उनके आँखों के लिए। वो हेलमेट के अंदर रहते हुए भी इस ब्राइटनेस को मेंशन महसूस कर रहा था। उन्होंने एक ब्रीथ लिया, सांस लिया और इस जो ब्राउन सॉइल जो है उसको रिकॉग्नाइज़ किया, क्योंकि पहले वो होलोग्राम्स में ही देखा करता था, लेकिन अभी वो प्रैक्टिकली देख रहा है। और साथ ही वो जो पर्पलिश कलर का जो माउंटेन्स है कुछ ही दूरियों में, उस कुछ ही दूरी में जो माउंटेन है पर्पलिश कलर का, उसको भी वो देख पा रहे थे। उन्होंने अपना स्कैनर को बाहर से निकाला और चेक किया उसका गर्माहट को, और इसके बाद इस गर्माहट को वो महसूस कर पा रहा था। लेकिन पहले वो ये गर्माहट भी, गर्मी भी महसूस महसूस नहीं कर पा रहा था, क्योंकि वो पहले वर्चुअल क्लासेस में ही इसके बारे में जाना था। दैट इज़ वंस जब वो डेजर्ट के बारे में पढ़ रहा था। फिर उन्होंने इस एडजस्ट इस गर्मी को एडजस्ट किया, कंट्रोल किया। उन्होंने 20 डिग्री सेंटीग्रेड में डाल दिया और इमीडिएटली उसको थोड़ा और ज़्यादा कंफर्टेबल लगा। फिर उन्होंने देखा कि एक्चुअल ट्रीज जो है वो पहले हिल्स में था, लेकिन उन्होंने पहले ये सब नहीं देखा था। उन्होंने ये ग्रेट जायंट्स जो है वर्चुअल हिस्ट्री में ही पढ़ा था इसके बारे में, और वो प्रैक्टिकली इस चीज़ को अभी महसूस कर रहा था।
पर उनका जो डिवाइस है, उन्होंने बताया कि दे वर ट्रीज, ये सब ट्रीज है जो बहुत साल पहले, हंड्रेड्स ऑफ ईयर्स पहले एक्सटिंक्ट हो गया और उनका डिवाइस का नाम है पोर्ट मास्टर। ब्रुक फिर वो पेड़ के पास पहुँच गया और एक पत्ता उन्होंने तोड़ा। उन्होंने देखा कि ये पत्ता जो है वो ग्रीन कलर है और उनका वेन्स भी है। फिर उन्होंने पत्ता को लेकर अपने हाथों में देखा। फिर इस पत्ते को उसने पैक कर लिया ताकि वो बाद में इसके बारे में और जानकारी प्राप्त कर सके। फिर थोड़ा दूरी पर उन्होंने हिल्स में उन्होंने कुछ अनफेमिलियर साउंड सुना। उसने ये अलग सा साउंड उसके लिए ऐसा लग रहा था कि वो साउंड के बारे में कुछ जानता है। फिर देखा कि वो जो साउंड है that is actually running water से आया है। लेकिन उनको याद आया कि ये जो साउंड है जब किसी लिक्विड को, जैसे कि फ़िल्टर का पानी अगर किसी ग्लास में तुम उसको डालते हो तो जो साउंड आता है, लिक्विड डिस्पेंसर कहा जाता है, वो वो साउंड उसको सुनाई दिया, जो कि ज़्यादा होने पर जब पानी फुल हो जाने पर जो गिरता है उस तरीके का साउंड उसको सुनाई दिया। पर उन्हें किसी भी तरीके का सिग्नल का कॉशन नहीं दिया गया था, इसी वजह से वो उस साउंड की तरफ भाग पड़े। जब वो पास में दौड़ कर गया तो उन्होंने देखा कि वो एक ब्रुक है। यहाँ पे ब्रुक का मीनिंग है स्मॉल रिवर। तो वो श्योर था कि आ, ये एक छोटा सा नदी है। पहले उन्होंने इस इसके बारे में वर्चुअल लेसन्स में पढ़ा था कि बहुत साल पहले इस तरीके का पानी आता है, लेकिन अभी फ़िलहाल ये बहुत समय से ही पॉइजनस होता गया है। फिर वो क्लमजी होकर, मतलब बहुत बोरिंग सा चेहरा बनाकर उस नदी किनारे बैठ गया। जब वो बैठा तो उसे लगा कि वो ग्रास है। फिर उन्होंने देखा कि उस घास में छोटा-छोटा कुछ फ्लावर मिक्स्ड है। फिर उन्होंने अपने आप से पूछा, उसने कहा कि क्या ये एटमॉस्फेयर उसके लिए पॉइजनस है? अगर वो हेलमेट उतार दे तो? फिर उन्होंने अपने आप से ही कहा कि चलो भाई, it's better not to take risk, risk लेना अच्छी बात नहीं है। फिर उन्होंने एक नया सा साउंड सुना। फिर वो डरता हुआ अपने फिट को आ, साथ में कंट्रोल किया। फिर उन्होंने देखा कि उसका जो स्कैनर है किसी भी प्रकार का डेंजर इंडिकेट नहीं कर रहा था। फिर वो आ, ये जो वुड्स है, वुड्स मतलब जंगल, उस साउंड की तरफ आगे बढ़े। फिर थोड़ी देर जाकर वो रुक गया।
जब वो आगे जाके देखा, उन्होंने देखा कि एक ट्री के नीचे में, ट्री के शैडो के नीचे में कुछ वहाँ पे लेटा हुआ है। उन्होंने देखा कि वो कुछ मीटर लंबा है और वो बहुत ही फर्द है और वहाँ पे स्टिल, वहाँ पे मतलब बहुत शांत होके वहाँ पे बैठा है और वहाँ से किसी भी प्रकार का साउंड भी नहीं आ रहा था। और इसके बाद उन्होंने एक छोटा सा एक डॉगी देखा, छोटा सा कुत्ता पप्पी को उसने देख लिया। वो श्योर था कि वो एक पप्पी है। फिर वो अपने नाक को उसके बॉडी के पास लाकर वो सूंघने लगे और इसके बारे में उसका मम्मी ने पहले बताया था और उसका रोने का जो साउंड है उसके बारे में थोड़ा सा बताया था। फिर उन्होंने देखा कि ये जो छोटा सा पप्पी है, उस पप्पी का जो मदर है वो आ, मतलब मरा पड़ा था। फिर उन्होंने देखा कि ये छोटा सा जो प्यारा सा कुत्ता है, जो पप्पी है, उसका मम्मी वहाँ पर ही जब पड़ा हुआ था तो जैसे कि वो पहले कुत्ता कभी नहीं देखा था, इसी वजह से, उसी वजह से उसके लिए ये कुछ नया था। उन्होंने ये जो भी डॉगी था या पपी, उन्होंने सिर्फ वर्चुअल इमेज ही देखा था इसका, प्रैक्टिकली उसके लिए बिल्कुल भी नया था। लेकिन पहले तो जो कुत्ता होता है डॉग्स, उन्हें अवेलेबल कहीं पर भी देखा जाता था, लेकिन अभी के लिए ये अवेलेबल नहीं है। फिर सावधानी बरतते हुए वो छोटा सा पप्पी के पास वो चले गए। अलर्ट हो गया। फिर वो अलर्ट करके उन्होंने स्कैनिंग किया अननोन ऑब्जेक्ट को। फिर ब्रुक ने उस बटन को बंद किया। फिर जो प्यारा सा पप्पी था उन्होंने अपना जो माथे है उसको वो ऊपर उठाया। उठाने के बाद एक कुछ साउंड निकाला, जो होता है ना, जो छोटा छोटा डॉगी होता है वो किसी को पसंद आने से किस तरीके से साउंड निकलता है वैसे। फिर वो छोटा सा डॉगी जो है उन्हें देखकर उन्होंने जाए या वहीं पे रुके, वो थोड़ा सा डाउट होके उसकी तरफ देख रहा था। ये जो डॉगी है वो डिसाइड नहीं कर पा रहा था कि उसको भागना है कि वहीं पे रुकना है। फिर ब्रुक जो है वो धीरे से पप्पी के पास आया। उसने कहा, it's all right, I won't hurt you, मैं तुम्हें चोट नहीं पहुंचाऊंगा। फिर वो वहाँ पे सीधा खड़ा रहा।
वो नहीं चाह रहा था कि वो जो पपी है उस, उनसे डरे, क्योंकि वो श्योर नहीं था कि अगर वो डर जाता है या भाग जाता है कि वो उसको कैच कर पाएगा या नहीं, वो उस पर डाउट था। क्योंकि उसका जो सूट है, उसका जो उन्होंने कपड़ा पहना है, उस कपड़े से वो दौड़ नहीं पा पा रहा था। फिर धीरे धीरे उन्होंने अपना जो ग्लोब्ड हैंड था, ग्लोब लगाया वाला हैंड था, उसको पपी की तरफ़ फैलाया। फिर पपी डर से थोड़ा पीछे हट रहा था। फिर धीरे से वो जब ब्रुक अपना हाथ को एक्सटेंड करता रहा, पपी भी धीरे धीरे उसके पास आया और उसको सूंघने लगा। और इसके बाद विम्परिंग किया, जैसे कि एक जो डॉगी होता है वो हमेशा खुश, खुशी होने से एक साउंड निकलता है, उस तरीके का साउंड निकाला। और उस का देखने का नज़रिया ये था कि वो उसको खाने के, के लिए कुछ मिलेगा न क्या, इस तरीके का सोचकर उन्होंने ब्रुक की तरफ़ देखा। अभी फिर उन्होंने सोचा ये पप्पी क्या खाएगा। उन्होंने अपना ग्लोब को हटाया और अपना जो पाउच है पैकेट, उसके अंदर में उसने हाथ डाला। फिर उन्होंने देखा पैलेट सप्लाई। ये पैलेट का मीनिंग है यहाँ पर फ़ूड टैबलेट। फिर धीरे से उन्होंने स्लोली मूव किया और डेलिबरेट करके उस पपी को पपी के साथ थोड़ा खेलने लगे। फिर धीरे से उन्होंने ये पैलेट को निकाला और पैलेट को निकालने के साथ वो पपी भी उसके पास आए, लिकिंग करने लगे। फिर वो पैलेट को उसको खिला दिया। जब वो पपी अपना नाक को रिंकल कर रहा था, ब्रुक उन्हें देखकर हंस रहा था। फिर अभी के लिए उन्हें स्कैनर की ज़रूरत नहीं पड़ा था कि वो कितना हैप्पी फील कर रहा था, बहुत प्लेजर फील कर रहा था। वो पहली बार के लिए अपना वो रफ टंग को फील कर पा रहा था उसके आर्म पर, क्योंकि वो पप्पी जो है उसको बार बार लिक कर रहा था। फिर वो धीरे धीरे वो पप्पी को बोल रहा था, it's all right, you can eat, तुम खा सकते हो। इस तरीके का वो फीलिंग्स उसके मन में आ रहा था। यहाँ से पता चल रहा था कि जो पपी है वो इस पैलेट को खाया और इसके अलावा और कुछ ढूंढ रहा था। उस पपी को ये भी रियलाइज़ नहीं हो रहा था कि उन्होंने सारा का सारा मील को खा दिया। बोल्टेड डाउन, बोल्टेड का मीनिंग है ईटन समथिंग वेरी क्विकली। जब पपी ने देखा कि वहाँ पे और कुछ बचा नहीं हुए है तो फिर वो ब्रुक के पास दोबारा से आया और उसके ऊपर में जंप कर दिया। ब्रुक फिर से डर गया। जब वो पपी जो है वो नदी में जाकर, वो स्ट्रीम में जाकर जब वो अपने माथा को नीचे करके कुछ खाने लगे। जैसे कि हमें पता है कि कुत्ते तो अपनी जीभ से खाता है तो वो साउंड उसको सुनाई दे रहा था। तो उस समय में वो डर गया था क्योंकि उसके मुताबिक जो स्ट्रीम है वो पॉइजनस है। पपी ने फिर उस साउंड से मोमेंटरीली टर्न किया, फिर से दोबारा वही पानी पीने के लिए चला गया। जैसे कि ये एक नॉर्मल सी बात है कि कोई भी लिविंग बींग्स अभी पानी को पीते हैं, ये डॉगी जो है, ये पपी, वो लोग कुत्ता जो है लीकिंग करके पीते हैं। लेकिन ब्रुक के लिए ये नॉर्मल नहीं था क्योंकि वो एक अलग ही दुनिया से आई है। लेकिन इस पृथ्वीवासी के लिए ये बहुत नॉर्मल सी बात है, लेकिन आउटसाइडर के लिए ये कुछ अलग आ, कुछ एक्सपीरियंस है। ये पप्पी जो है इसके बाद विम्पर्ड किया और ब्रुक की तरफ़ बड़े बड़े आँखों के साथ देखने लगी। ये फ़र्स्ट टाइम था ब्रुक के लिए कि वो पहली बार किसी के आ, किसी क्रीचर्स के साथ वो मिल पाए, क्योंकि इससे पहले वो लोनलीनेस का जीवन जी रहा था, क्योंकि वो अर्थ के बाहर रहता था। उन्होंने ये पप्पी का नाम रखा ब्रोक। तो उन्होंने कहा your name is Brock all right don't worry Brock I won't let you starve उन्होंने कहा कि तुम चिंता मत करो, मैं तुमको भूखा रहने नहीं दूँगा। फिर ब्रुक जो है, वो फिर कस्टम पोर्टल्स के पास अपियर हुआ डार्क होने पर और अपना ड्राई सूट के साथ आया और उसके साथ एक कुछ अनफेमिलियर्स एक अलग अनसर्टेन ब्रीड वो साथ में लेकर आ गया। अगर उनके लिए कुछ अलग सा एक रास्ता था स्मगल करने के लिए पपी का, ब्रुक उसके लिए रेडी था। जब उसका जो अलार्म है, एवरी अलार्म उस एरिया का बंद हो गया तो वो धीरे से स्टेप इन किया। लेकिन जो वॉइस है मॉनिटर का, उन्होंने पूछा, वेलकम बैक ब्रुक, और उसका जो नंबर है वो बोला और बोला कि यू आर लेट, एफर्मेटिव, और तुम अपने साथ ये कॉन्ट्राबैंड के कॉन्ट्राबैंड कैरी कर रहे हो। यहाँ पे कॉन्ट्राबैंड का मीनिंग है इलीगल। उन्होंने फिर कहा कि आई पुल्ड ए लीफ, में एक पत्ता लाई आ, मतलब तोड़ा है, और deposit same in quarantine bins, quarantine bins में भी डिपॉजिट किया है। एफर्मेटिव मतलब कि पॉजिटिव। फिर जो सेंसर है उन्होंने एक वार्म ब्लडेड प्रेजेंस को नोटिस किया।
जो कि ऑफिशियल नहीं था, और देखा कि वो एक कुत्ता है। ब्रोक ने मम्बल किया, रिपीट ए डॉग। फिर कैनिन्स फेमिलियर इज एक्सटिंक्ट, ये जो है ये तो एक्सटिंक्ट हो गया, ये कहा है वो सिस्टम ने। फिर उन्होंने वो सिस्टम में कहा कि ये शायद रोबोपेट है, लेकिन जो इंस्पेक्शन करने वाला सिस्टम था उन्होंने कहा कि करेक्शन करो, रोबोपेट जो है वो ब्लडलेस होता है और जो लीफ ड्राई सूट है वो स्टेरिलाइजेशन के लिए भेजा गया है और इसको इंस्पेक्शन के लिए क्वारंटाइन में भेजा गया है। जो क्वारंटाइन का जो ऑफिशियल्स था उन्होंने पहली बार जब देखा तो वो नर्वस हो गया, लेकिन वो देखा कि जो पपी है यानी जो डॉगी है, छोटा कुत्ता, वो मतलब बहुत खुशी से ब्रुक का चेहरा को लीकिंग कर रहा था, चाट रहा था। एन एक्चुअल डॉग। तो इस तरीके का जो कुत्ता है वो पहली बार ये साइंटिस्ट लोगों ने बहुत सालों के बाद देखा, तो वो लोग अमेज्ड हो गया, वो लोग चौंक गया, क्योंकि उस टाइम पे ऑलरेडी टेक्नोलॉजिकली बहुत हाई हो गया था। अर्थ जो है ऑलरेडी यहाँ पे लिविंग बींग्स एक्सटिंक्ट होने लग गए थे। पहली बार कैनिन्स फैमिलियर फैमिलियरिस में देखकर वो लोग बहुत ही शौक हो गए थे। जो सबसे पुराना साइंटिस्ट था उन्होंने प्रॉपरली ड्रेस किया और लैब में आया ब्रुक और पपी के साथ। उन्होंने फिर स्कैनिंग किया और पोक किया। प्रोडेट प्रोडेट का मतलब होता है यहाँ पर कुछ सामान के साथ खेलना। To the poor little fellow जब वो began to whimper in protest. Brock needs to rest, Brooke ने कहा ब्रोक को रेस्ट चाहिए अभी। जो साइंटिस्ट है उसी को बीच में इंटरप्ट करके उन्होंने ये बात कहा। फिर उन्होंने कहा कि आज का दिन बहुत हार्ड था, आ, क्या एक्चुअली में सचमुच का फूड है पेटलेट्स के अलावा, क्योंकि ब्रोक जो है वो इस टैबलेट से यूज तो नहीं है। Of course of course there is, एक रिसर्चर्स ने कहा, ये स्पीकर जो है उन्होंने कहा। तो ब्रोक ने कहा send someone out for Mac like burger without sauce, बाहर में किसी को भेजो मैक लाइक बर्गर लाने के लिए बिना सॉस के साथ। इस चीज़ को एक मीट के तौर पर ही रिगार्ड किया जा सकता है। फिर जो साइंटिस्ट है ब्रुक ने फिर रियलाइज़ किया कि वो तो उसी को ही ढूंढ रहा था। फिर उन्होंने डिस्कवर किया कि ये जो डॉगी है वो लिविंग ब्रीड का मतलब जैसे कि अर्थ तो ऑलरेडी डिस्ट्रॉय हो चुका था, तो ये एक लास्ट डॉग है बोलकर रियलाइज़ किया।
और ये अचानक से एक सडन साइंटिफिक स्टेटस जो है वो रियलाइज़ करवाया। ब्रोक ने, ब्रोक के पास भी सडनली एक सेंस आया कि इस मौके का उसको फ़ायदा उठाया जाए। फिर देखा कि ब्रोक ने, वो पपी ने ये मेक लाइक बर्गर को थ्री क्विक गल्प में ही उसको स्वालो कर दिया। ब्रोक ने इंस्टेंट ही उसको अलाउ किया। ब्रोक ने जो इंसिस्ट किया कि उस डॉगी को, यानी ब्रोक को उसके साथ रहने के लिए अलाउ करने के लिए और उस डॉगी के साथ इंटरेक्ट करने के लिए और सोने के लिए। फिर तकरीबन एक हफ्ते के लिए ब्रोक ने ब्रोक के साथ इस रिसर्च सेंटर में खाया, पिया, सोया, खेला और ब्रोक को बैठने के लिए सिखाया, आने के लिए सिखाया, उसका कमांड्स मानने के लिए सिखाया। तो जो ब्रॉक है वो डिलाइटफुली बहुत खुशी से एक ओबीडियंस के तौर पर वो बात मानने लगा। फिर जो ब्रॉक है यानी जो लड़का है वो उसको हक करता था बीच बीच में और वहाँ पे आ, कुछ दूसरा एक्सप्लेन के लिए कुछ था ही नहीं, तो वो लोग बहुत हैप्पी थे। वो सिंपली अपना आर्म्स को फैलाकर उसको अपने चेस्ट में लेते थे और कभी-कभी उसको थोड़ा बहुत मारते थे, तो वो अपना पूंछ जो है वो हिलाकर उसको लिक करते थे। तो इस तरीके का प्यार जो है, ये प्यार का जो गर्माहट है वो पहले कभी महसूस नहीं किया था। इस बार पहली बार वो इस प्यार को किसी दूसरे क्रिएचर के लिए जो प्यार और फीलिंग है उसको वो समझ रहे थे। पहला हफ्ता के लिए जो रिसर्चर्स हैं उन लोग भी थोड़ा कंटेंट मतलब खुशी हुए। देखा कि वो जो कुत्ता और जो लड़का है वो दोनों एक दूसरे का जो साथ है उसको एंजॉय कर रहे थे, अपने से बातें कर रहे थे, नोट्स वो लोग सब कुछ नोट्स बनाकर कंप्यूटर्स में रख रहे थे। फिर ब्रोक जो है कभी-कभी वो रात को ही जाग कर वॉक होकर वो मिडिल ऑफ द नाइट रात के बीच में ही आर्ग्यूमेंट का साउंड भी पाते थे। समटाइम्स कभी कभार वो कम्युनिकेशन सिस्टम को ऑफ करना भूल जाता था। तो वहाँ पर वो क्लोनिंग जो है the only thing to do, वहाँ पे क्लोनिंग चल रहा था। तो अगर ये जो लास्ट है, अगर ये लास्ट है तो उसका कंटिन्यूटी के लिए उसको चलाते रहना पड़ेगा। तो इस तरीके का वो उसको सुनाई देता था डिस्कशंस। तो वो लोग जो है वो बहुत सारे पैक ऑफ डॉग्स को इस डोम पे वो लोग और बनाना चाहते थे कि एक नियरली यहाँ पे ईटिंग ड्रिंकिंग जो था वो चलता रहता था, लेकिन इस बात को लेकर जो ब्रोक है वो सोच रहा था कि इस तरीके से और नहीं चलने वाला। तो वो लोग डिस्कशंस में ये भी कहते थे कि वो, वो लड़का का क्या होगा, वो तो नहीं मानने वाला। शी नॉट नाउ, ये जो स्पीकर है वो सिस्टम को क्लिक ऑफ करता है इसके बाद। लेकिन जो ब्रोक है उन्होंने इस बात को ऑलरेडी सुन लिया था और इसी वजह से उन्हें टेंशन भी हो रहा था उसका डॉगी के लिए, उससे भी ज़्यादा उसका डॉगी के लिए उसको चिंता हो रहा था, क्योंकि उस लड़का को आ, क्या साइंटिस्ट बात कर रहा था उसके बारे में एक्चुअली में फिगर आउट नहीं कर पा रहा था कि एक्चुअली क्या डिस्कशन चल रहा है। ये जो साइंटिस्ट है एक्चुअली में इस कुत्ता के ऊपर वो लोग एक्सपेरिमेंट करना चाहते थे, उसका इंटरनल ऑर्गन्स देखना चाहते थे। आ, इसी वजह से वो वहाँ पर ऑपरेशन करके वहाँ पे प्रोडिंग करके इलेक्ट्रिक इम्पल्सेस डाल के चिप्स लगा के ब्रेन में नेक्स्ट कुछ सालों में क्या होगा वो लोग देखना चाह रहे थे। आ, वो लोग सोच रहे थे कि ये जो है जितना हो सके ज़्यादा खाने देगा और कम पीने देगा। वो लोग एक कुछ एक्सपेरिमेंट्स के बारे में डिस्कस कर रहे थे। जब रात हो गया उन्होंने वो ब्रोक के गले में चारों तरफ अपना आर्म लेके अपने पास लाया। उसका आ, वो जो स्मेल करता था उसको और वो जो स्नोरिंग करके रहता था सोने का टाइम में उसको वो पसंद करता था। तो नेक्स्ट डे में ब्रुक ने देखा कि जो नियरेस्ट टर्मिनल लैब में वहाँ पे ऑलरेडी लॉग इन हो चुका था। तो साइंटिस्ट लोग अपना काम कर रहे थे, रिसर्च कर रहे थे, कैनिस फेमिलियरिस पे वो लोग चेक कर रहे थे। तो ब्रुक ने स्क्रॉल डाउन किया और डिस्क्रिप्शन में देखा कि यहाँ पे एक रेबिस है। रेबिस जो कि एक वायरल डिजीज़ है जो एनिमल्स में पाया जाता है, ह्यूमंस में बेसिकली डॉग्स और वुल्फ में अगर वो लोग बाइट करते हैं या स्क्रैच करते हैं वो अर्ली स्टेजेस में, तो इस डिजीज़ का जो मोस्ट डेंजरस इफेक्ट है वो उससे बच सकता है। तो एनिमल्स अगर उसको सडनली बाइट कर देता है तो ये बीमारी फैल जाएगा। उन्होंने सोचा रेबीज़, तो उन्होंने सोचा समहाउ अगर ये जो ब्रोक है उसको बाइट कर देता है तो उन लोगों के पास एंटी रेबीज सेरम भी नहीं है उस डोम में। उसमें उन्होंने सोचा, फिर उन्होंने सोचा कि अगर ये डिजीज़ जो है ये ब्रोक उसको बाइट कर देगा तो अगर ये डिजीज़ उस ब्रोक के यानी डॉगी के बॉडी में अगर मिला तो अगर वो डॉगी ने उसको बाइट कर दिया तो उन दोनों को उस डोम से निकाल देगा बोल के वो सोच रहा था।
वो अपने आप ही आइडिया निकालने लगे। वो कुछ समय तक इसके बारे में ही सोच सोच कर वो आइडिया निकालने लग रहे थे। मतलब कैसे होगा अगर वो कुत्ता उसको बाइट कर ले तो इस तरीके का सोच में वो पड़ गए थे। तो सबसे पहले जो साइंटिस्ट है उन्होंने लैब से कुछ गैदर किया और प्रोटेक्टिव गार्फ जो है क्लोथिंग कपड़ा लगाया।